हाय दोस्तों, नमस्कार। मैं आपका दोस्त महेंद्र सिंह स्वागत करता हूं दोस्तों Mukesh mahendra education चैनल पर। और दोस्तों आज हम देखेंगे कक्षा 12 भूगोल के दोस्तों मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। कक्षा 12 भूगोल के दोस्तों मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों। 16 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके सामने लेकर आया हूं, ठीक है। और अर्धवार्षिक परीक्षा में दोस्तों क्वेश्चन मिलेंगे, बिल्कुल आपको 16 क्वेश्चन को अच्छे से याद करके चले जाना है, ठीक है। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा दोस्तों, इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना है आपको, ठीक है। और अच्छा लगे तो लाइक करना है और बाकी चैनल को सब्सक्राइब करना है। आप नए हैं चैनल पर सब्सक्राइब कर दीजिएगा दोस्तों, ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन जो है वो आप सभी को समय-समय पर मिलती रहेगी। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा दोस्तों। चलो हम स्टार्ट करते हैं। प्रश्न नंबर 1 आपके सामने नज़र आ रहा है दोस्तों। वर्ष 2006 के प्रारंभ में भारत में कितनी मिलियन सिटी थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, तो ध्यान रखना दोस्तों। वर्ष 2006 के प्रारंभ में भारत में दोस्तों चालीस, चालीस जो है वो मिलियन सिटी थी, इसका यानी 40 हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद दोस्तों दूसरा क्वेश्चन देखते हैं आपके सामने, और कई बार पूछा जाता है दोस्तों सन्नगर किसे कहते हैं? सन्नगर। तो दोस्तों उत्तर आपको लिखना है कि दो नगरों या दो शहरों के मिल जाने से एक विशाल नगर बन जाता है, उसे हम सन्नगर कहते हैं। समझ गए? यानी कि दो नगरों के मिल जाने से एक विशाल नगर बन जाता है, उसे हम सन्नगर कहते हैं। दो नगर या दो शहरों के मिल जाने से विशाल नगर बनता है, उसे हम क्या कहते हैं? सन्नगर कहते हैं, ठीक है, ध्यान रखना है। इसके बाद हम देखते हैं अपना अगला तीसरा क्वेश्चन, और तीसरा क्वेश्चन आपके सामने नजर आ रहा है दोस्तों। तीसरा क्वेश्चन है सन्नगर शब्द का प्रयोग कब किया गया? तो दोस्तों सन्नगर शब्द का जो प्रयोग है वो किया गया था 1915 में। 1915 में दोस्तों सन्नगर शब्द का प्रयोग किया गया है। तो दोस्तों ये आपको ध्यान रखना है, 1915 में जो है वो सन्नगर शब्द का प्रयोग किया गया है। अगला आप देख सकते हैं दोस्तों आपके सामने चौथा क्वेश्चन है। चौथा क्वेश्चन है कि स्मार्ट सिटी मिशन क्या है? स्मार्ट सिटी जो मिशन है ये क्या है? तो आप उत्तर लिखेंगे कि देश के 100 शहरों का निर्माण करने के लिए एक शहरी विकास कार्यक्रम है, जो कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 25 जून 2015 को लॉन्च किया था स्मार्ट सिटी मिशन को। तो ध्यान रखना दोस्तों, स्मार्ट सिटी मिशन क्या है? तो देश के 100 शहरों का निर्माण करने के लिए एक शहरी विकास कार्यक्रम है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 25 जून 2015 को लॉन्च किया था। तो दोस्तों ये इन क्वेश्चन को अच्छे से आपको याद करना है। चलो आगे देखते हैं पांचवा क्वेश्चन। आगे आप देख सकते हैं पांचवा क्वेश्चन है आपके सामने कि सामूहिक कृषि को सोवियत संघ में किस नाम से जाना जाता है? जो सामूहिक कृषि है उसे सोवियत संघ में किस नाम से जाना जाता है? तो जाना जाता है दोस्तों कोल खड़ोज। ध्यान रखना दोस्तों कोल खड़ोज है, ठीक है, कोल खड़ोज। कोल खड़ोज के नाम से जो है वो जाना जाता है सोवियत सोवियत सामूहिक कृषि को सोवियत संघ में, ठीक है।
अगला देखते हैं, छठा क्वेश्चन है आपके सामने कि जनसंख्या संगठन के किन्हीं दो महत्वपूर्ण सूचकों के नाम बताओ। तो दोस्तों जनसंख्या संगठन के कोई दो महत्वपूर्ण आपको सूचक पूछे हैं तो आप लिख सकते हैं, जैसे आयु संरचना है, लिंग संगठन है। ये प्रमुख दोस्तों जनसंख्या संगठन के दो महत्वपूर्ण सूचक हैं, आपको अच्छे से याद करने हैं। चलो देखते हैं आगे हैं आपके सामने सातवां क्वेश्चन कि एशिया के दो देश बताइए जहाँ लिंगानुपात निम्न है। तो दोस्तों एशिया के दो देश जहाँ का लिंगानुपात निम्न है वो है चीन और भारत। चीन और भारत का जो लिंगानुपात है वो निम्न है। लिंगानुपात का मतलब समझ गए होंगे, प्रति हजार पुरुषों पर स्त्रियों की संख्या को लिंगानुपात कहा जाता है, यानी लड़कियों की संख्या जो है वो कम है चीन और भारत। ठीक है, ये एशिया के दो देश है जहाँ लिंगानुपात बिल्कुल निम्न है, चीन और भारत का। चलो देखते हैं आठवां क्वेश्चन है आपके सामने कि किसने कहा था कि लोगों की संख्या खाद्य आपूर्ति की अपेक्षा अधिक तेजी से बढ़ेगी। किसने कहा था कि लोगों की संख्या खाद्य आपूर्ति की अपेक्षा अधिक तेजी से बढ़ेगी? तो ये कहा था माल्थस ने। ठीक है, ध्यान रखना, माल्थस ने कहा था कि लोगों की संख्या खाद्य आपूर्ति की अपेक्षा अधिक तेजी से बढ़ेगी। तो दोस्तों ये आठ क्वेश्चन थे। चलो आगे हम नवा क्वेश्चन देखते हैं। तो दोस्तों अगला नवा क्वेश्चन है, आर्थिक क्रिया किसे कहते हैं? देखो दोस्तों आर्थिक क्रिया किसे कहते हैं, सबसे पता चल रहा है आर्थिक क्रिया यानी पैसों से संबंधित क्रिया। आर्थिक क्रिया यानी आप परिभाषा लिखेंगे कि मनुष्य की वे सभी क्रियाएं, मनुष्य की वे सभी क्रियाएं जिनमें मनुष्य को धन की प्राप्ति होती है। किसकी प्राप्ति होती है? धन की प्राप्ति होती है, आर्थिक क्रियाएं कहलाती हैं। तो ये प्रमुख ध्यान रखना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके बाद देखते हैं दसवां क्वेश्चन। दसवां क्वेश्चन है आपके सामने कि मानव भूगोल अस्थिर पृथ्वी और क्रियाशील मानव के बीच के संबंधों का अध्ययन है, ये परिभाषा किसने दी है? तो दोस्तों ये परिभाषा दी थी एलेन सैंपल ने। किसने दी थी? एलेन सैंपल ने, ध्यान रखना। अगला देखते हैं ग्यारहवां क्वेश्चन है आपके सामने कि रेटजल के अनुसार मानव भूगोल क्या है? तो रेटजल के अनुसार मानव भूगोल दोस्तों, मानव भूगोल मानव समाज और धरातल के बीच संबंधों का संश्लेषित अध्ययन है। ये परिभाषा रेटजल ने दी थी। ठीक है, मानव भूगोल मानव समाज और धरातलों के बीच के संबंधों का संश्लेषित अध्ययन है, ये रेटजल के अनुसार परिभाषा है। ठीक है, तो ये प्रमुख ग्यारह क्वेश्चन। आगे देखते हैं बारहवां। बारहवां क्वेश्चन भी आप देख सकते हैं दोस्तों, रुको और जाओ संकल्पना किसने दी? यानी रुको और जाओ यानी उत्पत्ति विकास करो अपनी सीमा में रहकर, नवनिश्चयवाद नवनीतिवाद, ये किसने दी थी दोस्तों ये संकल्पना? तो ये दी थी ग्रिफिथ टेलर ने। ग्रिफिथ टेलर ने दोस्तों रुको और जाओ यानी ये संकल्पना प्रस्तुत की थी। ठीक है, अगला देखिएगा तेरहवां क्वेश्चन है आपके सामने, जनसंख्या परिवर्तन के प्रमुख घटकों के नाम बताओ। तो जनसंख्या परिवर्तन के महत्वपूर्ण घटक है दोस्तों, जैसे जन्म दर है, मृत्यु दर है और प्रवास है। ध्यान रखना जन्म दर, मृत्यु दर, प्रवास, ये जनसंख्या परिवर्तन के प्रमुख घटक हैं। अब यहाँ पर जनसंख्या परिवर्तन आ गया तो दोस्तों मैं एक सब एक प्रश्न यहाँ पर और बन सकता है कि जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाले कारकों के नाम बताइए। जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाले कारक। दोस्तों ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद करके चले जाना दोस्तों, मैंने यहाँ पर लिखा नहीं। जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाले कारक, जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाले कारक, ये आपके पूछा जा सकता है दोस्तों। जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाले कारक कौन कौन से हैं, तो ये ध्यान रखना, जैसे भौगोलिक कारक, आर्थिक कारक, सामाजिक या सांस्कृतिक कारक। भौगोलिक कारक में जैसे जल की उपलब्धता यानी जलवायु, मृदा, ये भौगोलिक कारक के अंदर। और आर्थिक क्रिया में जैसे खनिज, नगरीकरण, औद्योगिकरण, ठीक है। तो यह जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाले कारकों का आप नाम लिख सकते हैं दोस्तों। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाले कारक। और ये जनसंख्या वितरण के प्रमुख घटक हो गए जन्म दर, मृत्यु दर और प्रवास। चलो देखते हैं चौदहवां क्वेश्चन है आपके सामने, अपकर्ष और प्रतिकर्ष का क्या अर्थ है। दोस्तों ये अपकर्ष और प्रतिकर्ष ये दो महत्वपूर्ण कारक है दोस्तों प्रवास के। अपकर्ष का क्या होता है? अपकर्ष का मतलब होता है दोस्तों, अप का मतलब क्या होता है? अप का मतलब होता है दोस्तों अपनी ओर। अप का मतलब क्या होता है? अपनी ओर। और कर्ष का मतलब आकर्षित करना, यानी अपनी ओर आकर्षित करना, वो कहलाता है अपनी अपकर्ष कारक। अपकर्ष कारक यानी अपनी ओर आकर्षित करना। अपनी ओर आकर्षित, हम किसी भी चीज़ को अपनी ओर आकर्षित कैसे कर सकते हैं? किसी भी व्यक्ति को अपनी ओर आकर्षित कैसे कर सकते हैं? अगर हमारे यहाँ पर सभी प्रकार की सुविधाएं उपलब्ध होगी, रहने, रहन सहन, खान पान, ठीक है, या रहने का तरीका, बोलचाल, यहाँ पर सभी प्रकार की सुविधाएं उपलब्ध होगी तो हम लोगों को अपनी ओर आकर्षित करेंगे। तो ये कारक कहलाता है अपकर्ष। और जिस स्थान पर जहाँ बिल्कुल असुविधा उपलब्ध है, ठीक है, जहाँ पर सुविधा नहीं है, तो वहाँ से लोग जो है वो छोड़कर उस स्थान को चले जाएंगे। जहाँ से छोड़ेंगे वो कहलाता है प्रतिकर्ष कारक, ठीक है। तो ये अपकर्ष और प्रतिकर्ष कारक का अर्थ आप समझ तक समझ गए तो बिल्कुल इसमें को, कोई भी ए बी सी डी वाले क्वेश्चन है तो आप राइट कर देंगे। तो दोनों का मतलब आपको आ गया होगा मेरे हिसाब से। चलो दोस्तों आगे देखते हैं, आपके सामने पंद्रहवां क्वेश्चन है कि कार्यशील जनसंख्या मानी जाती है। तो दोस्तों कार्यशील जनसंख्या दोस्तों पंद्रह से उनसठ वर्ष ये जो है कार्यशील जनसंख्या मानी जाती है, ठीक है। इसके बाद देखते हैं आपके सामने सोलहवां क्वेश्चन है, लिंगानुपात कम होने के कारण बताइए। तो लिंगानुपात कम होने के प्रमुख कारण है दोस्तों, आप लिख सकते हैं जैसे कन्या भ्रूण हत्या है, लड़कियों के साथ भेदभाव है, महिलाओं के प्रति घरेलू हिंसा है, महिलाओं का निम्न सामाजिक आर्थिक स्तर है। ये प्रमुख दोस्तों जो है लिंगानुपात कम होने के प्रमुख कारण है। तो दोस्तों ये प्रमुख 16 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमने देखे हैं। आपको वीडियो जो है वो अच्छा लगा होगा, अच्छा लगा है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, थैंक यू.